नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो वीडियो है हमारा जो regulator ic आती हैं जो सीरीज के हिसाब से हैं, जैसे कि पाँच वोल्ट आती है, आठ वोल्ट, नौ वोल्ट, बारह वोल्ट, पंद्रह वोल्ट, अट्ठारह वोल्ट, चौबीस वोल्ट। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जैसे अगर आपके पास regulator ic है तो आज जो है इसके जो सारे डाउट है वो मैं क्लियर कर दूंगा। ये देखिए इस तरीके से हमें regulator ic मिलती हैं। ये 7805 ic है। अब यहाँ पर जो है जो भी सारे आज के कन्फ्यूजन रहेंगे आपके regulator ic के ऊपर वो सारे ही क्लियर हो जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ये हमारी दो संख्या हैं यानी कि सेवन एट, ये तो हमारी सीरीज हो गई, यानी कि ये regulator की सीरीज है। और जो इसके पीछे की दो जी डी, दो यहाँ पर जो नंबर लिखे हुए रहते हैं तो वो होते हैं वोल्टेज, यानी कि यहाँ पर 7805 लिखा हुआ है तो ये पाँच वोल्ट regulator करता है आईसी। यहाँ पर लिखा हुआ है 7808, यानी कि ये आठ वोल्ट आउटपुट करेगा regulator. नौ वोल्ट है तो नौ वोल्ट पे आउट वोल्ट आउटपुट करेगा, बारह वोल्ट है बारह वोल्ट करेगा, पंद्रह वोल्ट है पंद्रह वोल्ट करेगा, और यहाँ पर अट्ठारह लिखा हुआ है तो अट्ठारह वोल्ट करेगा, और चौबीस वोल्ट है तो यहाँ पर चौबीस वोल्ट आउटपुट करेगा। अब यहाँ पर बहुत से भाई ये कन्फ्यूजन में रहते हैं कि अगर मैं यहाँ पर दो वोल्ट दूंगा तो मुझे आउटपुट में क्या पाँच वोल्ट मिलेगी, तो यही डाउट मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए मैं एक बनाता हूँ यहाँ पर regulator, ये हमारा एक regulator है, इसके अंदर तीन पिन होती है। ये देखिए ये तीन पिन हो गई। पहला पिन जो इसके अंदर होगा, ये वाला जो पिन होता है इसके अंदर, ये होता है हमारा जी एन डी, यानी कि ये होता है हमारा ग्राउंड पिन। ये कॉमन पिन है, ये जो वन पिन है इसके साथ भी जुड़ेगा और जो टू, थ्री पिन है इसके साथ भी जुड़ेगा, यानी कि आउटपुट के साथ भी ये जुड़ना है और इनपुट के साथ भी ये जुड़ेगा। तो इसको दोनों साइड में हम इस तरीके से कर देते हैं। ये हो गया हमारा जी एन डी, यानी कि जब आउटपुट की वायर लगाएंगे तो भी यहाँ से वायर जाएगा, इनपुट की वायर लगाएंगे तो भी ये यहाँ से जाएगा, क्योंकि ये कॉमन पॉइंट है। और ये तीसरे नंबर की जो पिन होती है ये होती है हमारी आउट, ये आउट हो गया। और जो पिन नंबर वन है ये हो गई हमारी पिन नंबर वन इनपुट। अब यहाँ पर ये हो गया हमारा सेवन एट का सीरीज। अब यहाँ पर इस तरीके से इसकी वायरिंग है। अब यहाँ पर ये अब जैसे कि regulator हमने ये ले लिया बारह, ये हमारा जो regulator है ये अठहत्तर बारह है, ये यहाँ पर आउटपुट कर रहा है बारह वोल्ट, क्योंकि ये सेवन एट जीरो फाइव है, वो सेवन एट जीरो वन टू है, यानी कि अठहत्तर बारह है, और ये यहाँ पर ये बारह वोल्ट आउटपुट कर रहा है। तो यहाँ पर इनपुट में कितना वोल्टेज देना होगा, तो यहाँ पर इनपुट में हमेशा याद रखें कि जितना वोल्टेज आउटपुट दे रहा है regulator उससे दो वोल्टेज हमें फालतू लेना है, यानी कि दो पॉइंट हमें फालतू लेना है। अगर इससे हमें बारह वोल्ट चाहिए तो हमें यहाँ पर इनपुट में यहाँ पर देना होगा चौदह वोल्ट।
चौदह वोल्ट से लेकर पंद्रह वोल्ट। अब यहाँ पर यह भी कंफ्यूजन है कि इसमें कितने वोल्टेज तक हम दे सकते हैं, तो वो भी मैं आपका डाउट क्लियर कर देता हूँ कि पहला तो आपका डाउट ये मैंने क्लियर कर दिया कि यहाँ पर जो इनपुट पे वोल्टेज है वो कितना देना है। तो इनपुट, इनपुट पे वोल्टेज आपको जो देना है, जितने भी वोल्टेज का आपका regulator है उससे दो पॉइंट आपको फालतू लेना है। अब जैसे कि ये पाँच वोल्ट का अगर regulator होता, अगर ये regulator पाँच वोल्ट का होता यानी कि अठहत्तर पाँच होता, तो यहाँ पर आप जो इनपुट वोल्टेज देंगे तो वो आपको देना था यहाँ पर स्टार्टिंग में सात वोल्ट, यानी कि ये सात वोल्ट आपको देना है अगर आपका seven eight zero five I C होता, क्योंकि यहाँ पर हमें दो वोल्टेज को फालतू लेना है यानी कि दो पॉइंट, तो दो पॉइंट फालतू लेने पे कितना हुआ सात वोल्टेज। अब ये तो हो गया हमारा ये वोल्टेज कि इसके अंदर जो हमें यहाँ पर जो वोल्टेज देना है इसको। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसको हम कितने वोल्टेज तक दे सकते हैं, यानी कि अब जैसे कि इस regulator के अंदर बहुत से भाई कहते हैं कि सर मेरे पास बीस, बीस वोल्टेज है, मेरे पास पच्चीस है, मेरे पास तीस है। तो यहाँ पर जो मिनिमम इसको वोल्टेज दे सकते हैं regulator को, वो इसकी वोल्टेज होती है तीस वोल्ट, यानी कि इनपुट में यहाँ पर आप तीस वोल्ट तक इसको regulator को दे सकते हैं और आउटपुट में ये उतनी ही वोल्टेज देगा जितने वोल्टेज का ये regulator है। अब यहाँ पर अब तीस वोल्ट तो आपको देनी है। अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन और हो जाता है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं जरा इसको इधर कर लेता हूँ। यहाँ पर ये जो इनपुट वाली पिन है, मैं यहाँ पर एक regulator बना लेता हूँ। ये आउटपुट हो गया हमारा, ये हमारा ग्राउंड हो गया, ग्राउंड हमारा इस तरफ भी रहेगा और ये हमारा इनपुट हो गया। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि इसको हम जैसे कि हमने तीस वोल्ट तो दे दिया, तीस वोल्ट हमने इसको इनपुट करा, आउटपुट पे अब जैसे कि ये पाँच वोल्टेज वाला regulator है तो आउटपुट पे हमें पाँच वोल्ट मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर जब हम इसको तीस वोल्ट इनपुट देंगे, क्योंकि देखिए तीस वोल्ट अगर आपके पास इनपुट होगा तो वहाँ पर एम्पियर भी ज़्यादा होगा, क्योंकि वो पाँच एम्पियर का भी हो सकता है, दस एम्पियर का भी हो सकता है, बीस एम्पियर भी हो सकता है, और आउटपुट में यहाँ पर आपको एक एम्पियर से कम ही वोल्टेज मिलेगा। ये भी आप जान लीजिए कि यहाँ पर एक एम्पियर से एक एम्पियर और एक एम्पियर से नीचे ही इसमें आउटपुट वोल्टेज मिलेगा, चाहे आप यहाँ पर आउटपुट में उतना ही मिलेगा, चाहे आप इनपुट में यहाँ पर 20 एम्पियर दो, 10 एम्पियर दो, 5 एम्पियर दो, लेकिन आउटपुट में आपको एक एम्पियर से नीचे ही आउटपुट मिलेगा। अब यहाँ पर बहुत से भाई यही कंफ्यूजन है कि जो 30 वोल्ट अगर इसे देंगे तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट नहीं देना है। यहाँ पर इनपुट पे जब भी आप कभी यहाँ पर इसे ज़्यादा वोल्टेज दे रहे हैं, या जैसे कि ये आपका पाँच वोल्ट आउटपुट है, यहाँ पर अगर आपने सात वोल्ट दिया, दस वोल्ट दिया तो, तो चल जाता है, कोई चीज़ नहीं लगाना है। लेकिन यहाँ पर अगर आपके पास वोल्टेज है पंद्रह वोल्ट है, यहाँ पर बीस वोल्ट है, पच्चीस वोल्ट है और तीस वोल्ट है। अगर इन वोल्टेज, ये जो वोल्टेज मैंने आपको बताई है, अगर इनमें से कोई एक वोल्टेज इसको आप इनपुट पे दोगे तो यहाँ पर आपको एक रजिस्टर लगाना पड़ेगा। इनपुट पे सीरीज के अंदर एक रजिस्टर लगाना पड़ेगा। रजिस्टेंस कौन सा होगा, वो होगा आपका वन ओम से लेकर टेन ओम तक। अब वो रजिस्टर देखिए कौन कौन से हैं। यहाँ पर आप वन ओम का भी रजिस्टेंस लगा सकते हैं और ये जो रजिस्टेंस है ये होगा हमारा वन वाट के अंदर, ये होगा हमारा वन वाट। अब यहाँ पर वन ओम का भी रजिस्टेंस लगा सकते हो। फिर रजिस्टेंस यहाँ पर आता है टू पॉइंट टू ओम्स, ये भी आप लगा सकते हो। फिर आपको मिलता है थ्री पॉइंट थ्री ओम्स, ये भी आप लगा सकते हो। फिर आपको मिलता है फोर पॉइंट सेवन ओम्स, ये भी आप लगा सकते हो। फिर आपको मिलता है यहाँ पर फाइव, फाइव पॉइंट सिक्स ओम्स, ये भी आप लगा सकते हो। फिर आपको मिलता है यहाँ पर टेन ओम्स, ये भी आप इनपुट पर लगा सकते हो। तो इतने सारे रजिस्टेंस आप लगा सकते हो इसके इनपुट पर अगर आपके पास वोल्टेज ज़्यादा है। अब ये रजिस्टेंस लगाने से क्या होगा कि आपके पास अगर यहाँ पर एम्पियर ज़्यादा है तो जैसे ही आप रजिस्टेंस का यूज करोगे इनपुट पर तो वहाँ पर एम्पियर कम हो जाएंगे। और अगर आप ये रजिस्टेंस नहीं लगाते हो तो यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारी सेवन एट सीरीज की जो आईसी होती है, सेवन एट सीरीज की जो ये आईसी होंगी ये हीटिंग होती है, क्योंकि जब ज़्यादा एम्पियर का इनपुट इन्हें देते हैं तो ये हीट होती है और हीट होने के कारण जो है ये गर्म होकर ख़राब हो जाती है। तो आपको इनपुट पर रजिस्टेंस लगाना होगा, वो भी ओम्स का रजिस्टेंस, जिससे क्या होगा यहाँ पर जो लोड होता है रजिस्टेंस के इनपुट के ऊपर जो लोड जाएगा वो लोड जो रजिस्टेंस कम कर देगा और आपका जो regulator है वो बढ़िया तरीके से चलता रहेगा। तो यहाँ पर इसी तरीके से आपके जो सारे डाउट है वो क्लियर हो गए होंगे। और अगर कोई और भी डाउट है तो आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते हो, मैं वो भी सारे डाउट जो है आपके क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।